पूरे समाज के लिए मेरे जितने स्टूडेंट हुए अभी तक, क्योंकि उनकी बदौलत मुझे मिल रहा है, तो ये पूरे समाज के लिए गौरव की बात है, पूरे राज्य के लिए। सौ जो बंदी हैं उनके ऊपर आप मेहनत करो, उनमें से अगर एक ने भी गन छोड़ दिया तो मैं समझूंगा कि आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट है।
व्यक्ति की पहचान अपनी कर्म और कला से होती है। आज हमारे साथ एक बेहद ही खास शख्सियत मौजूद हैं, जिन्होंने अपनी शिल्प कला के माध्यम से जो बंद कैदी हैं, अधिकतर जो नक्सल पीड़ित है, जो बंद है कैदी, उनको आत्मनिर्भर बनाने के लिए जो है कला सिखा रहे हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं अजय मंडावी जी। हम उनसे जानेंगे कि ये किस तरह से जो कैदी हैं उनको ट्रेनिंग देते हैं और इनकी क्या उद्देश्य है और जो है किस तरह से आगे और भी कार्य करेंगे। अजय मंडावी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है RJ news में।
नमस्कार नमस्कार।
सबसे पहला सवाल तो ये है कि जो आप कैदियों को लगातार ट्रेनिंग दे रहे हैं, आ, क्या उद्देश्य रही है आपकी?
देखिए, उद्देश्य तो ठीक ठाक रहा, बढ़िया। 2010 से शुरू किया था मैं ये, और खाखा साहब, निर्मल खाखा जो तत्कालीन कलेक्टर थे, उनके आग्रह पे, और उन्होंने ये कहा था कि यार सौ जो बंदी हैं उनके ऊपर आप मेहनत करो, उनमें से अगर एक ने भी गन छोड़ दिया तो मैं समझूंगा कि आपका रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट है। तो ये एक अच्छा रहा कि आर्ट के माध्यम से सबका जो है वो माइंड डाइवर्ट हुआ। सब जितने लोग भी क्लास अटेंड किए, अभी तक लगभग चार सौ लोग जेल से रिहा हुए, पूरी तरह ट्रेंड हो गए। तो कोई साल भर सीखता है, कोई छः महीने, माने जब तक वो जेल में है, एक बार क्लास आ गया, जब तक वो जेल में है, चाहे वो चार साल ही क्यों ना हो कंटिन्यू, तो वो तब तक वो स्टूडेंट रहेगा और तब तक वो हर बार कोई ना कोई कोई ना कोई नई चीज़ सीखता जाएगा। तो ये मेरे लिए भी अच्छा है कि चलो उसके लिए मेरी झोली कभी खाली नहीं होती कि वो जितना जितना चाहे जितना चाहे वो सीख सकता है। तो कुछ तो ऐसे स्टूडेंट भी हुए जो चार साल रहे और वो आर्किटेक्ट लोग जो मॉडल बनाते हैं वो मॉडल तक बनाना सीखे वो लोग, नहीं तो वो जो मेजरमेंट है वो उसके लिए बहुत बड़ा पढ़ाई चाहिए, तो वो भी करना सीखे वो लड़के लोग और शानदार तरीके से उन वो लोग सीखते हैं। मे, मेरे सिखाने से या आउटर में जैसे सिखाते हैं हम लोग, तो स्टूडेंट का ध्यान कहीं और है, कहीं और है, कहीं और, वहाँ ऐसा नहीं होता। वहाँ ये है कि एक बार अगर क्लास में आदमी आ गया तो फिर वो अपने में मस्त है, फिर वो आ, किसी केस का है क्या है उस बारे में तो कभी बात होती नहीं कि आप किस केस में जेल में हो, ये बात होती नहीं। उनको यही समझाता हूँ मैं कि ये मेरा क्लासरूम है, ये तुम्हारा जेल नहीं है। क्लासरूम में हो माने स्टूडेंट हो, बंदी नहीं हो। उस गेट से बाहर निकलने के बाद तुम बंदी हो।
आप लगातार कब से जो कैदी हैं उनको आप ट्रेनिंग दे रहे हैं?
दो हज़ार जून 2010 से शुरू हुआ था और अभी भी वो लगातार है और आगे देश ही बनाया है। और ये थीम है मेरा कि कला ही एकमात्र जरिया है जो अपराध को रोक सकता है या कम कर सकता है, या जिससे चाहे अनचाने चाहे अनचाहे अपराध हो चुका है वो उस चीज़ को भूल सकता है और अपनी आइडेंटिटी अलग कर सकता है वो। ठीक।
आ, आप एक आदिवासी समाज से आते हैं और आपको जो है पद्मश्री से नवाजा जाएगा, आपको कैसा लग रहा है?
आ, ये पूरे समाज के लिए मेरे जितने स्टूडेंट हुए अभी तक, क्योंकि उनकी बदौलत मुझे मिल रहा है, तो ये पूरे समाज के लिए गौरव की बात है, पूरे राज्य के लिए और ख़ासकर हमारे अपने नगर के लिए, जिसके इतिहास का पहला, माने Kanker के इतिहास का पहला पद्मश्री है ये। और chhattisgarh बने हुए तेईस साल हो गए, उसमें पहली बार किसी आदिवासी को दिया जा रहा है। तो ये मेरे लिए सबसे गौरव की बात है कि मैं उस सीरीज़ में सर्वप्रथम हूँ। लेकिन इसका पूरा श्रेय मेरे स्टूडेंट और जो लोग चाहें अनचाहें हमेशा से मेरी मदद करते आए हैं, मैं उन लोगों को इसका पूरा पूरा श्रेय देता हूँ।
आपने जिला पंचायत में भी रहकर कार्य किया, उसके बाद आप जेल में जाकर कार्य कर रहे हैं, क्या कहेंगे?
जिला पंचायत में भी एक ट्रेनिंग सेंटर ही था और उस उसको भी आ, हम लोग रन करते थे। उस दौरान जिला पंचायत Kanker ही नहीं बल्कि दुर्गुकोंदल में, हाट कर्रा में, बैजनपुरी में ऐसा लाइन से लड़कियों का क्लास चला। तो उस उस दौरान माननीय देवलाल दुग्गा जी का सहयोग रहा, उनके पीए सतीश कश्यप का सहयोग रहा और उनके सहयोग से चार सौ अड़तालीस लड़कियों की ट्रेनिंग हुई। उनको बाकायदा हम लोग सिलाई मशीन दिए। लेकिन मैं सौभाग्यशाली हूँ कि उसको पूरी तरह से मैनेज करने का जो था पावर वो मुझे दिया गया था। और कहीं ना कहीं खैर सिलाई विलाई मैं भी जानता हूँ, सिलाई कढ़ाई का पूरा काम तो पहले मैं लड़कियों को सिखाता भी था। यहाँ भी जेल में कुछ समय तक लड़कियों को कि चलो सिलाई कढ़ाई सिखा देते हैं, लेकिन वो एक जगह एक वुडन आर्ट में कंसंट्रेट होना और उसको फिर इधर उधर करना वो उचित नहीं लगा, इसलिए वो छोड़ के सिर्फ सिर्फ और सिर्फ वुडन आर्ट के पीछे लग गया मैं।
जैसे कि आप लगातार जो है कैदी को ही ट्रेनिंग देते हैं या फिर उसके अलावा और भी जो लोग हैं उनको ट्रेनिंग देते हैं?
देखिए, वो तो सीखने वाले के ऊपर है, दरवाज़ा खुला है और ये शर्त नहीं है कि आप ट्रेनिंग लेने आएंगे तो आपको फीस देना पड़ेगा। मैं बल्कि जो ट्रेनिंग लेने आते हैं उनको रोक के ये पूछ लेता हूँ कि दोपहर में खाना खाया है कि नहीं खाया है, वो खाना भी खा लें, प्लस जितना भी नुकसान करना है नुकसान से मतलब ये है कि एक एक ब्लेड दो दो रुपए का होता है जो पूना से मंगवाते हैं हम लोग। वो दिन भर में पाँच ब्लेड तोड़ेगा तो दस रुपए का होगा, वो कोई काउंट नहीं। लेकिन उसको शर्त यही है कि वो सिखाया मुझको एक एसडीओपी ने, उनका नाम है मुकेश ठाकुर, अभी वो सीएम सिक्योरिटी में है। मैं विशेष रूप से उनका धन्यवाद देना चाहूँगा क्योंकि जब शुरुआत में गया था तो कमर्शियल तो था नहीं मैं कभी से। 2010 में भी ये नहीं था कि आ, कोई बोल भी देता कि यार ये सामान मेरे लिए बना देना, मैं इतना पैसा दूंगा, ये कभी नहीं, ना लोग हिम्मत किए ना मैं हिम्मत किया कभी। लेकिन जब एसडीओपी के लिए मैंने एक सामान बनाया तो उन्होंने पूछा कि इसका कॉस्ट क्या है, तो मैं जितने में लकड़ी खरीदा था उतने का कॉस्ट उनको बताया। तो बोले कि अगर आप इस सामान को इतने रुपए में बेचोगे तो ट्रेनिंग का पैसा कहाँ से लाओगे, कि आपको दस लोगों को ट्रेनिंग देना है, वो पैसा कहाँ से लाओगे। तो वो ऑफिस में बिठा के वो लोग बताए कि ये ऐसा होगा, ये ऐसा होगा, ये ऐसा होगा, अगर ये सामान पाँच हज़ार रुपये का है तो उसकी कीमत साढ़े छः हज़ार रुपये आपको लगानी पड़ेगी, डेढ़ हज़ार जो बचेगा उसका आप पूरा वहाँ खर्च करेंगे। तो वो एक दिन था, मैंने मैं क्राइसिस में था और उन्होंने लगातार सामान बनवा बनवा के बनवा बनवा के उस क्राइसिस से उबार के और एक एक फ्लो में ला दिया। तो पिछला जो 2010 का जो टाइम था छः महीने का, उस छः महीने में उन्होंने एक रोटेशन बना दिया कि हाँ यार इतना सामान बेचना है ताकि वो ट्रेनिंग चल जाए। तो एक स्टूडेंट की ट्रेनिंग का स्टेट गवर्नमेंट का रेट उस समय दस हज़ार रुपये था कि तीन महीने आप ट्रेनिंग देंगे, और एन जी ओज़ वाले लेते थे वो प्रोजेक्ट कि दस हज़ार रुपया इसका आपको दिया जाएगा। और वहाँ ना हमने कभी कोई प्रोजेक्ट लिया ना कभी कोई ऐड लिया। तो ये क्योंकि प्रोजेक्ट लेंगे तो फिर उसको उसी हिसाब से फिर ये बिलिंग करो तो ये करो तो वो करो। मैं बोला इतना कौन नाटक करेगा, इतना अगर करता रहूँगा मैं तो मैं सिखाऊंगा कब, और आर्ट में कब कंसंट्रेट करूँगा, कब कब उस बच्चे की मैं काउंसलिंग कर पाऊँगा। तो ये सब छोड़ के, और भगवान की दया है कि आ, जैसा भी हो मित्रवत जो मिले मुकेश ठाकुर जी, वो भगवान जैसे मिले और उन उनको काफ़ी बड़ा श्रेय जाता है कि आज मैं इस मुकाम में हूँ, क्योंकि जब शुरू में ढकेल के गाड़ी स्टार्ट किया ना, उसी को ना हम श्रेय देंगे, है ना जी।
हम्म, हम्म, हम्म। इस तरह से
ये है कि वो पूरी तन्मयता से सीखे। अच्छा, ऐसा नहीं है, बहुत सारे लोग ऐसे हुए जो घर आके बड़े ध्यान से सीखे। एक लेडी के बारे में बताना चाहूँगा मैं, उसका नाम है पुष्पांजलि महानंद, और वो उड़ीसा से बिलोंग करती है, प्रॉपर उसका घर उड़ीसा में है। तो वो आ, कुछ साल पहले आके रिक्वेस्ट की कि मैं सीखना चाहती हूँ और आप क्या फ़ीस लेंगे। मैं बोला फ़ीस के अगेंस्ट में मैं नहीं सिखाऊंगा, तुम यहाँ बैठो और सीखो लगातार। और वो दिन था, वो लेडी दोनों टाइम का खाना बना के आती थी और पूरे टाइम बैठ के दिन भर सीखती थी वो। आज वो उड़ीसा में स्टेट अवार्डेड है और यहाँ जेल से रिलीज जो बच्चे हैं जो यहाँ मेरे पास रहना चाहते हैं, वो कई बार एडवांस ट्रेनिंग के लिए उड़ीसा जाते हैं। अभी भी एक मेला चल रहा है भुवनेश्वर में, वो अटेंड कर रही है उस मेले को। तो जब भी उसको ये लगता है कि मैं अकेली हो रही हूँ, क्योंकि यहाँ से जो छूटेगा वो उसका गुरु भाई है, सीधी सच्ची बात। तो जो भी लड़के जाते हैं वो बाकायदा वहाँ काम करते हैं, उनका पूरा पेमेंट बनता है, या यहाँ भी जो काम करते हैं उनका पूरा पेमेंट बनता है। रहना खाना पीना बाकी सब फ्री है, लेकिन जो एक आइडियल पॉकेट मनी है वो दिया ही जाता है, चाहे वो पाँच हज़ार हो या छः हज़ार हो या दस हज़ार हो, जो भी जैसा भी रिक्वायरमेंट रहे उतना उतना हम लोग करते ही हैं। जी।
जैसे आप कैदियों को ट्रेनिंग देते हैं, सामान अपना रहता है, किस तरह से सहयोग मिलता है या फिर अपने जो पर्सनल है वो?
देखिए, अब तो एक रिदम में आ गया कि दो दिन चार दिन में कोई ना कोई सामान एक हज़ार दो हज़ार रुपये का बिक जाएगा, उस उसका लकड़ी खरीद के अपन उस ट्रेनिंग को मैनेज कर लेंगे। लेकिन ये कमर्शियल नहीं है कि मैं जाऊं और कोई सामान बेचूं या कोई नॉर्मल कस्टमर आए और बार्गेनिंग कर ले और सामान खरीद ले, ये पॉसिबल नहीं है। तो जो भी है फिनिश प्रोडक्ट बनता है उसको थोड़ा बहुत बेच के और ट्रेनिंग का खर्चा पूरा निकलना चाहिए, मैंने ट्रेनिंग में कोई बाधा नहीं आनी चाहिए। ये
एक बार हम अपने चैनल के माध्यम से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हैं मंडावी जी कि आपको पद्मश्री से नवाजा जाएगा पुरस्कार से। और
बहुत बहुत धन्यवाद।
ये बोलना चाहेंगे कि जो लोग हैं वो सच में इस तरह से कार्य करें ताकि जो लोग हैं वो आत्मनिर्भर बने और लगातार मैं जो है इस तरह के जो है क्षेत्र में काम होने चाहिए। और मैं फिर से एक बार आपको बधाई देना चाहूँगा कि इस तरह के जो कार्य हैं आप अपने ज़िला में कर रहे हैं और अपने समाज का नाम रोशन कर रहे हैं। ये सबसे बड़ी गर्व की बात है कि एक आदिवासी समाज से आप बिलोंग करते हैं और इस तरह से आप कार्य कर रहे हैं और आप जो है आपको चौदह साल के बाद आपको पुरस्कार दिया जाएगा। कैमरा पर्सन मनीष कुलदीप के साथ खिलेश्वर नेता, RJ news Kanker.